अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकास हैदर और आप देख रहे हैं haider tv। दोस्तों वैसे तो हम सब डेली सीढ़ियों का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन क्या हो अगर आप किसी ऐसी सीढ़ियों पर चढ़ें जहां जाकर आप सबको मौत याद आ जाए। वेल आज की इस वीडियो में मैं आपको दुनिया की ऐसी खौफनाक तरीन stairs दिखाऊंगा जो आपके रोंगटे खड़े कर देंगी। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। हरिहर फोर्ट। दोस्तों ये जो फोर्ट आप देख रहे हैं ये इंडिया के इलाके महाराष्ट्र में मौजूद है। इस किले को चौदहवीं सदी में उस वक्त के राजा ने बनवाया था। ये किला 3676 फीट की ऊंचाई पर मौजूद है और इसे इस तरह से तामीर किया गया था कि कोई भी शख्स इसके ऊपर चढ़कर राजा को नुकसान ना पहुंचा सके। आपको जानकर हैरानगी होगी कि इस पहाड़ पर चढ़ने के लिए कोई प्रॉपर सीढ़ियां मौजूद नहीं है, बल्कि पहाड़ को खोदकर अंदर रास्ता बनाया गया था और इस रास्ते पर छोटे-छोटे सुराख किए गए ताकि इनमें हाथ को फंसा कर ऊपर जाया जा सके। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि बारिशों में तो ये रास्ता इतना स्लिपरी हो जाता है कि इस पर पाँव की ग्रिप ही नहीं बनती। वैसे तो इन सीढ़ियों की साइड्स पर सपोर्ट के लिए थोड़े-थोड़े फासले पर पत्थर मौजूद हैं, लेकिन वो पत्थर भी बारिशों की वजह से इतने स्लिपरी हो जाते हैं कि इनसे कोई मदद नहीं मिलती। ये stairs स्लिपरी होने के साथ-साथ इतनी आड़ी टेढ़ी हैं कि इन्हें देखकर ही बंदे के होश उड़ जाते हैं। लेकिन इसके बावजूद ये इंडिया की सबसे फेमस हाइकिंग प्लेसेस में से एक है और ऑलमोस्ट हर रोज ही यहाँ लोग घूमने के लिए आते हैं और इन सीढ़ियों पर चढ़कर फोर्ट का नजारा लेते हैं। विया फेराटा। दोस्तों हम में से बहुत से लोग ऐसे हैं जिन्हें ऊंचाई से डर लगता है, पर जो लोग कहते हैं कि इन्हें ऊंची जगहों से खौफ नहीं आता तो इस रास्ते को देखकर इनके भी पांव कांपने लग जाएंगे। ये जो खतरनाक और इंसेन रास्ता आप देख रहे हैं ये स्विट्जरलैंड की एक माउंटेन पर मौजूद है। इन stairs को दुनिया की मोस्ट डेंजरस stairs में से एक माना जाता है, क्योंकि ये सीढ़ियां किसी पहाड़ को काट कर नहीं बनाई गई, बल्कि इन्हें पहाड़ के अंदर लोहे के सरिये डालकर बनाया गया है। ये सरिये थोड़े-थोड़े फासले पर मौजूद हैं और इन पर पांव रखकर रास्ता तय किया जाता है। वैसे तो इन stairs पर चढ़ने के लिए पहाड़ के साथ एक रस्सी भी लगाई गई है ताकि इसे पकड़कर सीढ़ियों को चढ़ा जा सके, लेकिन कोई भी नॉर्मल बंदा इन stairs पर नहीं चढ़ सकता क्योंकि ये देखने में ही इतनी खौफनाक लगती हैं कि इन्हें देखकर ही रोंगटे खड़े हो जाते हैं। इससे भी खतरनाक बात यह है कि ये रास्ता जमीन से 3000 फुट ऊंचाई पर है और अगर इन डेडली stairs से कोई गिर जाए तो वो सीधा मौत के मुंह में चला जाएगा। ये जगह वाकई में टेरिफाइंग है। कलावंतन ट्रैक। दोस्तों ये जो यूनिक माउंटेन आप देख रहे हैं ये इंडिया के इलाके महाराष्ट्र में मौजूद है। सदियों पहले यहाँ रहने वाले बादशाह इस किले का इस्तेमाल इर्द गिर्द के एरिया पर नजर रखने के लिए करते थे। फिफ्टीन सेंचुरी में इस हिल फोर्ट पर चढ़ने के लिए सीढ़ियां बनाई गई थी जो आज भी मौजूद हैं। इन stairs को बनाने के लिए पहाड़ के पत्थरों को काटा गया ताकि ऊपर जाने के लिए रास्ता बनाया जा सके। ये जगह जमीन से 2250 फुट की ऊंचाई पर मौजूद है और ऊपर जाने का एक ही रास्ता है जो कि इन खतरनाक stairs पर मुश्तमिल है। ये stairs पहाड़ की एज पर बनी हुई हैं और इनमें सेफ्टी का कोई इंतजाम नहीं है। अगर खुदा न खास्ता किसी का पाँव स्लिप हो जाता है तो वो नीचे मौजूद गहरी खाई में गिर जाएगा। इवन बारिश के मौसम में तो ये जगह और ज़्यादा खतरनाक हो जाती है। दिसंबर 2016 में इस रास्ते से एक सत्ताईस साल लड़की गिर गई थी और इसकी बॉडी 10 दिन बाद मिली थी। ये रास्ता रियली बहुत डेडली है। स्टेयरवेज टू हेवन। दोस्तों ये जो डेंजरस लैडर आप देख रहे हैं ये ऑस्ट्रेलिया की पहाड़ में मौजूद है। ये stairs दो पहाड़ों के दरमियान में बनाई गई हैं ताकि लोग इन पर चढ़कर एक पहाड़ से दूसरे पहाड़ तक जा सकें। लेकिन ये रास्ता इतना खौफनाक है कि ये बहादुर से बहादुर शख्स के भी होश उड़ा देता है। इस लैडर की लंबाई 140 फुट है और ये जमीन से 2296 फुट की बुलंदी पर वाक़ है। इसकी सबसे खतरनाक बात यह है कि इस स्टेयरवे को ईंटों या पत्थरों से नहीं बल्कि पूरे का पूरा स्टील की केबल से बनाया गया है। इवन इनकी दोनों साइड्स पर लगी हुई सपोर्ट्स भी केबल से बनी हुई हैं। जब भी कोई इन पर चलता है तो ये पूरी लैडर झूलना शुरू कर देती है और बंदे का बैलेंस भी बरकरार नहीं रहता। असल में ये स्टेयरवे एक छोटे पहाड़ को बड़े पहाड़ से जोड़ती हैं, इसलिए इनके ऊपर जाते वक्त ऐसा लगता है जैसे बंदा आसमान में जा रहा हो। लेकिन इस रास्ते को तय करना किसी आम इंसान की बस की बात नहीं है। अगर बंदा जरा सा भी ट्रैक से इधर उधर हो जाए तो सीधा खाई में गिर जाएगा। वेल ये रास्ता किसी नाइटमेयर से कम नहीं है। फेसनी स्टेट। दोस्तों ये जो माउंटेन आप देख रहे हैं ये स्लोवाकिया में वाक़ है और इसे दुनिया की सबसे खतरनाक हाइकिंग प्लेसेस में शुमार किया जाता है। इस माउंटेन की लंबाई 8599 फुट है और इस पर चढ़ने का रास्ता इतना खतरनाक है कि इसे देखकर ही खौफ आ जाता है। इस माउंटेन पर ना तो सेफ्टी का कोई इंतजाम है और ना ही ऊपर जाने के लिए कोई प्रॉपर रास्ता बनाया गया है। पहाड़ की एक साइड पर सिर्फ एक चेन लगाई गई है जिसे पकड़कर ऊपर जा सकते हैं, लेकिन जब पहाड़ पर बर्फबारी होती है तो वो चेन भी बर्फ में दब जाती है और बंदे को अपनी हिम्मत पर ही ऊपर चढ़ना पड़ता है। इस माउंटेन की दोनों तरफ गहरी खाइयां मौजूद हैं और अगर कोई गलती से गिर जाए तो इसकी बॉडी तक नहीं मिलेगी। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इस पहाड़ के पत्थर इतने नोकीले और शार्प हैं कि इन्हें पकड़कर ऊपर चढ़ना कोई आसान काम नहीं होता। ये रास्ता सच में बहुत खौफनाक है। मैचू पिचू। दोस्तों ये जो माउंटेन वॉक आप दिख रहे हैं ये साउथ अमेरिका के एक मुल्क पेरू में मौजूद है। इस रास्ते को फिफ्टीन सेंचुरी में बनाया गया था। असल में इस पहाड़ की चोटी पर एक कैसल मौजूद है और वहां तक जाने के लिए इन सीढ़ियों के अलावा और कोई रास्ता नहीं है। ये stairs देखने में जितनी खतरनाक लगती हैं असल में इससे कई ज्यादा डेंजरस हैं। इन्हें stairs ऑफ डेथ भी कहा जाता है। ये जमीन से 8923 फुट की ऊंचाई पर मौजूद हैं और इनकी लंबाई दो किलोमीटर से ज्यादा है। किसी भी बंदे को इस किले तक पहुंचने के लिए टोटल 1600 सीढ़ियां चढ़नी पड़ती हैं। इससे भी डेंजरस बात यह है कि इन सीढ़ियों के साथ कोई सपोर्ट भी नहीं बनाई गई जिसके सहारे ऊपर चढ़ने में आसानी हो। अगर गलती से भी किसी का पांव स्लिप हो जाए तो वो सीधा खाई में गिर जाएगा और इतनी ऊंचाई से गिरने के बाद बचने का कोई इम्कान नहीं है। इवन जब बारिश होती है तो ये stairs इतनी स्लिपरी हो जाती हैं कि इन पर पांव भी स्लिप होता है। ये stairs रियली बहुत डेंजरस हैं।
हुआशन माउंटेन। दोस्तों वैसे तो आप सबने बहुत सी हाइकिंग प्लेसेस देखी होंगी, लेकिन इससे ज़्यादा खतरनाक माउंटेन प्लेस शायद आज से पहले आपने कभी नहीं देखी होगी। ये जगह चाइना के प्रोविंस शेंजी में मौजूद है। हुआशन माउंटेन को चाइना के लोग एक होली प्लेस मानते हैं। ये जगह ज़मीन से सात हज़ार छियासठ फुट की ऊंचाई पर मौजूद है। सात सौ साल पहले इस माउंटेन पर जाने के लिए सीढ़ियाँ बनाई गई थी ताकि लोग वहां पर जा सकें और ये stairs आज भी मौजूद हैं। लेकिन ये रास्ता इतना खौफनाक है कि इसे देखकर किसी को भी डर लग जाएगा। सबसे पहली बात तो ये है कि ये सीढ़ियां नॉर्मल stairs की तरह स्लोपी नहीं है, बल्कि बिल्कुल स्ट्रेट हैं। इन पर चढ़ना बिल्कुल ऐसा ही है जैसे बंदा किसी दीवार पर चढ़ रहा हो। सेकेंडली, इन stairs का पत्थर इतना स्लिपरी है कि इस पर पाँव को स्टेबल रखना काफी मुश्किल हो जाता है। अनफॉर्चुनेटली अगर किसी का पाँव इन सीढ़ियों से स्लिप हो जाता है तो वो नॉर्मल सीढ़ियों से गिरने की तरह फिसलता नहीं है, बल्कि सीधा आसमान से जमीन पर गिर जाता है। इस रास्ते को रोड ऑफ the haven भी कहा जाता है, क्योंकि पहाड़ के ऊपर पहुंचने के बाद ये नजारा किसी जन्नत से कम नहीं होता। लेकिन बहरहाल जो भी हो, इससे खतरनाक stairs दुनिया में और कोई नहीं हो सकती। Sky stairway. दोस्तों क्या आपने कभी कोई ऐसी सीढ़ियां देखी हैं जो आसमान में बगैर किसी सहारे के खड़ी हों और इन पर चढ़ने के लिए कोई सपोर्ट भी मौजूद ना हो? वेल सुनने में तो ये बात अजीब लगती है, लेकिन ये जो stairs आप देख रहे हैं ये चाइना के एक पहाड़ पर बनाई गई हैं। इस माउंटेन की ऊंचाई तेरह सौ पैंतालीस फुट है। ये सीढ़ियां बिल्कुल व्हाइट कलर की हैं और इन्हें देखकर ऐसा लगता है जैसे ये आसमान में जा रही हों। देखने में तो ये stairs काफी अमेजिंग लगती हैं, लेकिन इन पर चढ़ना किसी आम इंसान के बस की बात नहीं है। जब बंदा इन पर चढ़ता है तो वो आसमान में ही पहुंच जाता है। मजे की बात यह है कि इन stairs की साइड पर कोई सपोर्ट भी नहीं है। It means कि अगर आप जरा सा भी लेफ्ट या राइट होते हैं तो सीधा कई हजार फुट नीचे गिर सकते हैं। ये जगह दुनिया की सबसे फेमस विजिटिंग प्लेस में से एक है। दुनिया भर से लोग यहाँ आते हैं और इन stairs पर चढ़कर बाकायदा फोटो शूट करते हैं। ये सच में कमाल है।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो दी haider TV पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।